C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है सामाजिक विज्ञान के पाठ्थे क्रम के अंतरगत कक्षा साथ की ध्वनी पाठ्थे पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन अध्याय 9 प्रिष्ट 102 से 109 तक प्रिष्ट 102 यहां कई सारे चित्र दिये हुए हैं जिन में विभन द्रिश दर्शाय गया है शीर्शक समानता के लिए संगहर्श इस पुस्तक में अभी तक आपने कांता, अंसारी दंपत्ती, मेलानी और सौपना जैसे लोगों के बारे में जाना इन सब के कहानियों में जो बात समान है, वो ये कि उनके साथ असमानता का व्यवाहर किया गया ऐसी इस थित्यों में लोग क्या कर सकते हैं? इतिहास में इस बात के अनेक उधारन है जहां लोग असमानताओं के विरुद्ध और न्याय के लिए संघर्ष करने के लिए एक साथ आखड़े हुए क्या अध्याए एक की रोजा पाक्स की कहानी आपको याद है? क्या अध्याए पांच में स्त्री आंदोलोनों पर सुनें चित्र लेख आपको ध्यान है? इस अध्याए में आप कुछ ऐसी कोशिशों के बारे में जानेंगे जिनके दुआरा लोगों ने असमानता के विरुद्ध अपनी लड़ाई लड़ी प्रिष्ट एक सो तीन भारत का समविधान हर भारती नागरिक को समान दृष्टी से देखता है आप पुस्तक के पहले हिस्से में सुन चुके हैं कि राज्य और उसके खानून के दृष्टी में किसी भी व्यक्ति के साथ उसकी जाति, लिंग, धर्म तथा उनके अमीर या गरीब होने के आधर पर कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता है देश की हर वयस कनागरिक को चुनावों के दौरान समान रूप से मतदान करने का अधिकार है मतदिकार की ताकत के जरिये ही जनता अपने प्रतिनिधी को चुनती या बदलती है मतदिकार की ताकत से आप क्या समझते हैं? इस पर आपस में विचार कीजिए मतदिकार से हमारे भीतर समानता का भाववे किस्थ होता है क्योंकि हमारे भी वोट की किमत उतनी है जितनी किसी भी और व्यक्ति के वोट की लेकिन ये भाव अधिकतर लोगों के जीवन को नहीं चूपाता आपने पहले के अध्यायों में सुना है कि कैसे स्वास्त सेवाओं में निजी करण बढ़ रहा है और सरकारी अस्पतालों के लापरवाही वाले रवाये ने कांता, हाकिम शेख और अमन जैसे अत्यन्त गरीबों के लिए अच्छी स्वास्त सेवाओं को कठिन बना दिया है ये वे लोग हैं जो महंगी और निजी स्वास्त सेवाओं का बोज नहीं उठा सकते इसी तरह देखें एक बूड़ी औरच जो घर पर अच्छा अचार बनाती है बड़ी कंपनियों के लंबे चोड़े विग्यापन खर्च और अरेक संसाधनों के सामने कमजोर हो जाती है और उनसे पिछड़ जाती है सौपने के पास भी परियापत संसाधनों की कमी है और इसी लिए उसे अपनी रुई की फसल उगाने के लिए एक सहुकार से उधार लेना पड़ता है यही कारण है कि उसे मजबूरी में अपनी अच्छी फसल को कम कीमत में बेशना पड़ता है देश भर में मिलानी की तरह से घरेलू काम करने वाली लाकों महलाएं हैं जो लगातार मेहनत से दूसरों के घरों का काम करती है इसके बाद भी वे अपमानित होने को विवश हैं क्योंकि वे संसाधनों के अभाव में स्वयम का कोई काम नहीं कर पाती है घरीबी और संसाधनों का अभाव आज भी भारतिय समाज में वशमता और असमानता की सबसे बड़े कारणों में से एक है दूसरी और अनसारी दमपत्ते को संसाधनों के नहोने या कम होने के कारण असमानता नहीं जहलने पड़ी वास्तव में जबकि उनके पास खिराय देने के लिए भी पर्यापत पैसे थे तब भी वे एक मकान पाने के लिए महिने भर भठकते रहे लोग उनके धर्म के कारण उन्हें मकान देने से हिचकते रहे ठीक इसी प्रकार स्कूल के अध्यापकों ने ओम प्रकाश वालमी की से स्कूल का मैदान महज इसलिए साफ करवाया क्योंके वे दलित थे आपने इसी पुस्तक में जाना कि महलाओं के द्वारा किये गए काम अक्सर ही पुरुशों के कामों की तुल्ना में तुछ माने जाते हैं प्रिष्ट एकसोच्छार इन सभी के साथ किये जाने वाले भेदभाव का प्राथमिक कारण ये था कि वे किसी खास सामाजिक या सांस्कृतिक प्रिष्ट भूमी के थे या वे महलाई थी धर्म, जाती और लिंग वे कुछ महतुपून कारख हैं जिनके आधार पर आज भी भारत में लोगों से असमानता का व्यावार किया जाता है गरीबी, मानवी गर्मा का अभाव और कुछ विशेश समुदायों के प्रती अपमान जैसे कारख अकसर ऐसे मिले जुले ढंक से सामने आते हैं कि ये तेह करना कठिन हो जाता है कि कहां एक तरहें की असमानता खत्म होती है और कहां दूसरी असमानता शुरू हो जाती है आपने सुना है कि दलित, आदिवासी और मुस्लिम लड़कियों में बढ़ाई बीच में ही छोड़ देने वालों की संख्या बहुत अधिक है ये स्थिती, गरीबी, सामाजी का समानता और इन समुदायों के लिए अच्छी स्कूल सुविधाओं के अभाव जैसे कई मिले जुले कारणों से पैदा हुई है भारत में ये एक वास्तविता है कि जो गरीब हैं सामानता दलित, आदिवासी और मुस्लिम समुदाय के हैं और इन में से भी विशेशता महिलाए हैं 2011 की जन गरना के आंकड़े बताते हैं कि हमारी जन संख्या में 48.5% महिलाए है 14.2% मुसलमान है 16.6% दलित है और 8.6% आदिवासी है शीरशग समानता के लिए संखर्श दुनिया भर के तमाम समुदायों, गामों और शहरों में आप देखते होंगे कि कुछ लोग समानता के लिए किये गए संखर्शों के कारण समान से पहचाने जाते हैं ये वे लोग हैं जो अपने साथ या अपने सामने किये जा रहे किसी भेदभाव के विरुद्ध उठ खड़े हुए हम इनका समान इसलिए भी करते हैं कि इन्होंने प्रत्येक व्यक्ति को उसकी मानविये गरिमा के साथ स्विकार किया और सदैव इसे धर्म और समुदाय से उपर माना इन्हें लोग बहुत विश्वास के साथ अपनी समस्याओं के समधान हेतु बुलाते हैं अक्सर समानता के किसी विशेश बुद्धे को लेकर संगर्श करने वाले व्यक्ति समाज में एक महत्वपून पहचान बना लेते हैं जोकि समता की लड़ाई में बहुत बड़ी संख्या में लोग उनके साथ हो जाते हैं भारत में ऐसे अनेक संगर्श यात किये जा सकते हैं जहां पर लोग ऐसे मुद्धों के लिए लड़ने को आगे आये जो उन्हें महत्वपून लगते थे अध्याई पांच में आपने सुना कि कैसे और किन तरीकों से समानता के लिए महिलाओं का आंदोलन खड़ा हुआ मद्ध प्रदेश का तवा मत्स संग ऐसा ही दूसरा उदारण है जहां लोग अपने अधिकार के लिए साथ खड़े हुए ऐसी तमाम संगर्ष गाथाएं हमारे पास हैं जिनमें बीडी मजदूरों, पच्छवारों, खेती हर मजदूरों, चुग्गी वासियों के समोहों ने अपनी तरह से न्याय के लिए लडाईयां लड़ी ऐसे तमाम प्रयास भी हमारे सामने हैं जहां लोगों ने मिल जुलकर संसाधनों पर नियंत्रन करने के लिए सहकारी संगठन खड़े किये यह एक चित्र है Reduced Inequalities सतत विकास लक्ष दस असमानता को कम करना www.in.undp.org क्या आप अपने परिवार समुदाए गाउं ये शहर में किसी ऐसे विक्ति के बारे में सोचते हैं जिनका आप इसलिए सम्मान करते हैं क्योंकि उन्होंने नियाए और समानता के लिए लड़ाई लड़ी प्रिष्ट 105 शीरशक तवा मत से संग जब जंगल के बड़े ख्षेत्रों को जाणवरों के लिए अभ्यारणे गोशित कर दिया जाता है और बड़े बांधों का निर्मान किया जाता है तो हजारों लोग विस्थापित होते हैं पूरे के पूरे गाउं के लोगों को अपनी जड़ों को छोड़ कर कहीं और नए घर बनाने और नए जिन्दगी आरंभ करने के लिए मजबूर किया जाता है इन विस्थापितों में से अधिकांश लोग गरीब होते हैं शहरी क्षेतरों में भी वे बस्तियां जहां गरीब रहते हैं उन्हें हटा दिया जाता है इन में से कुछ को शहर के बहरी इलाखों में दोबारा वसाय जाता है इस सारी कवाइद में नस सिर्फ हटाए गए लोगों के कामधंधे प्रभावित होते हैं बलकि शहर में इस्थित स्कूलों से दूर हो जाने के वज़े से इन बस्तियों के बच्चों की पढ़ाई भी अकसर गंभीर रूप से प्रभावित होती है लोगों और समुदायों का विस्थापन हमारे देश में एक बड़ी समस्या का रूप ले चुका है ऐसे में कई बार लोग संगठित होकर इसके विरुद्ध लड़ाई के लिए सामने आते हैं यह एक चित्र है नाव में एक ग्रति खड़ा हुआ है तवा नदी का जलाश है देश में ऐसे बहुत से संगठन है जो विस्थापितों के हक की लड़ाई लड़ रहे हैं इस अध्याय में हम तवा मत्स संग के बारे में बताएंगे जो मच्छवारों की सहकारी समिति का एक संग है और सत्वड़ा के जंगलों से विस्थापित लोगों के अधिकारों के लिए लड़ रहा है चिंदवड़ा जिले की महादेव पहड़ियों से निकलने वाली तवा नदी खुशंग का बाद में नर्मदा से मिलने के लिए बैतूल होती हुई आती है तवा पर एक बांध का निर्मान 1958 में आरंब हुआ और 1978 में पूरा हुआ जंगल के एक बड़े हिस्से के साथ ही बहुत सी क्रिशी भूमी भी बांध में डूब गई जिससे जंगल के निवासी अपना सब कुछ खो बैठे इन में से कुछ विस्थापितों ने बांध के आसपास रहकर थोड़ी बहुत खेती के अलावा मचली पकड़ने का व्यावसाय आरंब किया ये सब करके भी वे बहुत थोड़ा सा कमा पाते थे 1994 में सरकार ने तवा बांध के खेतर में मचली पकड़ने का काम निजी ठेकेदारों को सौंप दिया इन ठेकेदारों ने स्थानी और लोगों को काम से अलग कर दिया और बाहरी खेतर से सस्ते श्रमिकों को ले आए ठेकेदारों ने घुंडे बुला कर गाउवालों को धंकिया देना भी आरंभ कर दिया चुकि लोग वहां से हटने को तयार नहीं थे गाउवालों ने एक जुट होकर तै किया कि अपने अधिकारों की रक्षा के लिए लड़ने और संगठन बना कर सामने खड़े होने का वक्त आ गया है इस तरहें तवा मत्स संग नाम के संगठन को बनाया गया नवगठे तवा मत्स संगठन T.M.S. ने सरकार से मांग की कि लोगों के जीवन निर्वाह के लिए बांध में मचलियां पकड़ने के काम को जारी रखने की अनुमती दी जाए ये मांग करते हुए चक्का जाम शुरू किया गया उनके प्रतिरोत को देखकर सरकार ने पूरे मामले की समिक्षा के लिए एक समिति गठित की समिति ने गाओं वालों के जीवन यापन के लिए उनको मचली पकड़ने का अधिकार देने की अनुशन साकी यह एक चित्र है उसमें बांध और नदी का द्रिश्य दिखाये गया है नदी पर बांध ऐसी जगें बनाया जाता है जहां बहुत मात्रा में पानी इकठा किया जा सके ऐसा करने से एक जलाशे बन जाता है और जैसे जैसे उसमें पानी भरता है जमीन का एक बड़ा क्शित्र उसमें डूब जाता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नदी पर बनाए गए बांध की दीवार उंची होती है और उससे रुका हुआ पानी एक बड़े इलाके में फैल जाता है ये फोटो उत्राखंड में टेहरी बांध के बनने से दूब गए इलाके की है इस बांध के कारण पुराना टेहरी शहर और सौ गाउं जिन में से कुछ पूरी तरह से और कुछ आंशिक रूप से पानी के नीचे समा गए लगभग एक लाख लोग विस्थापित हो गए तवा मत्स संग के संगर्ष का मुद्दा क्या था? गाउं वालों ने ये संगठन बनाने की जरूरत क्यों महसूच की? क्या आप सूचते हैं कि तवा मत्स संगर्ष की सफलता का कारण था? ग्रामीनों की बड़ी संख्या में भागीदारी? इस संबंध में दो पंक्तियां लिखिये प्रिष्ट 107 यहां दो चित्र हैं पहले चित्र में TMS के सदस्य एक रैली में विरोध करते हुए और दूसरे चित्र में सहकारी समिती की एक सदस्या मचली तोलती हुई 1996 में मध्य प्रदेश सरकार ने तै किया कि तवा बांध के जलाशे से मचली पकड़ने का अधिकार यहां के विस्थापितों को ही दिया जाएगा दो महीने बाद सरकार ने तवा मत्स संग को बांध में मचली पकड़ने के लिए पांच वर्ष का पट्टा लीज देना स्विकार कर लिया और इस तरहें दो जनवरी 1977 को तवा क्षेतर के 33 गाउं के लोगों के लिए नया साल सही अर्थों में आरंब हुआ तवा मत्स संग TMS के साथ जुड़कर मचवारों ने लगातार अपनी आय में इजाफा दर्ज किया ये इसलिए संभव हुआ कि उन्होंने एक सरकारी समिती बनाई जो पकड़ी गई मचलियों के प्रत्य खेप की उचित खीमत सीधे उन्हें देती है ये सहकारी समिती इसके बाद की प्रक्रिया में भी शामिल होती है सारा माल बादार तक पहुँचाना और वहां भी उचित मुल्ल प्राप्त करना समिती का ही काम है ये मचवारे अब पहले के तुलना में तीन गुना ज्यादा कमाने लगे हैं तवा मत्स संग ने जाल खरीदने और रख रखाओ की जरूरत के लिए मचवारों को रिंड देने की भी विवस्था की है मचवारों के लिए अच्छी आमदनी प्राप्त करने के साथ साथ तवा मत्स संग ने इस बात की भी विवस्था की है कि जलाशाय में मचलियों को ठीक ढंग से पलने बढ़ने की स्थितियां मिले TMS ने सभी के सामने ये बात सिध कर दी है कि लोगों को जब आजिविका का अधिकार मिलता है तो वे अच्छे प्रबंधन के गुणों का परिचाय भी देते है क्या आप अपने जीवन से एक ऐसा उधारण याद कर सकते है जिसमें किसी एक व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों ने मिलकर असमानता की किसी स्थिति को बदला हो प्रिष्ट 108 यहां एक चित्र है यहां प्रस्तुत यह गीत विने माहजन द्वारा सूचना के अधिकारों के अभियान में लिखा गया शिर्शक जानने का हक मेरे सपनों को यह जानने का हक रे क्यों सदियों से तूट रहे हैं इन्हें सजने का नाम नहीं मेरे हाथों को ये जानने का हक रे क्यूं बरसों से खाली पड़े हैं इन्हें आज भी काम नहीं मेरे पैरों को ये जानने का हक रे क्यूं गाउं गाउं चलना पड़े है क्यूं बस का निशान नहीं मेरी भूग को ये जानने का हक रे क्यों गोदामों में सड़ते हैं दाने मुझे मुठी भर धान अन्न नहीं मेरी बुढ़ी मा को ये जानने का हक रे क्यों गोली नहीं सुई दवाखाने पट्टी टांके का सामान नहीं मेरे बच्चों को ये जानने का हक रे क्यों राद दिन करें मजबूरी क्यूं शाला मेरे गाउं में नहीं शीरशक असमानता के विरुद्ध रचनातमक अभी व्यक्ति इस चित्र में लोग गाना गा रहे हैं कुछ लोग असमानता के विरुद्ध आंदोलोनों में हिस्सा ले रहे होते हैं तो कुछ और लोग असमानता के विरुद्ध अपनी कलम, अपनी आवाज या अन्निकलाओं जैसे अंदृत्य संगीत आधिक प्रयोग ध्यान आकरिष्ट करने के लिए करते हैं, लेखक, गायक, नर्तक और कलाकार भी असमानता के विरुद्ध संगर्ष में सक्रिय भूमिका अक्सर ही कविताएं, गीत और कहानिया ना सिर्फ हमें प्रेरित करती हैं, बलके वे समानता में हमारे विश्वास को द्रड़ भी करती हैं, वे नकेवल हमें प्रेरित करती हैं, बलके हमें सही दिशा में चलना भी सिखाती हैं, उपर्योक्त गीत में से आपको कौन सी पंक् इस पंक्ति से कवी का आश्य क्या हो सकता है? क्या आप अपनी भाशा में अपने क्षेत्र में कोई प्रचलित ऐसा गीत ये कविता कक्षा में सुना सकते हैं, जिसमें मनुश्य की समता और गरिमा का वर्णन मिलता हो? शीर्शक भारत का समविधान एक जीता हुआ दस्तावेश नियाय के लिए किसी आंदोलन और समानता के लिए गीत और कविता की तमाम प्रेरणाओं के पीछे जो एक भाव होता है, वो मनुश्य की समता का ही होता है आप ये जानते ही हैं कि भारत का समविधान हम सभी को समान मानता है देश में समता के लिए चलने वाले आंदोलन और संघर्ष अकसर समविधान के आधार पर ही समता और न्याय की बात करते हैं तवा मत्स संग के मच्छवारों की आशा का आधार भी सम्विधान के प्रावधान ही हैं। अपनी बाचीत में लगातार सम्विधान का जिक्र करने से वे उसे एक ऐसे जीते हुए दस्तावेश की तरह उपयोग कर रहे हैं, जो हमारे जीवन में सचमुछ अर्थ रखता हो। लोकतंतर में कई व्यक्ति और सम्विधान लगातार इस दिशा में कोशिश करते हैं कि लोकतंतर का दाइरा बढ़ता जाए और अधिक से अधिक मामलों में समानता लाने की जरूरत को स्विकार किया जाए। समता का मूल्य लोकतंतर के केंदर में है। इस पुस्तक में हमने ऐसे कुछ मुद्दों को आपके सामने रखने का प्रयास किया है, जो लोकतंतर के इस मूल भाव के लिए चुनौती पैदा करते हैं। प्रिष्ट 109 यहां एक चुत्र है जिसमें एक महिला माइक्रोफोन पर कुछ बोल रही है। हिंसा के 15 से ज्यादा प्रकरणों की सुनवाई की। लोगों की इस जियूरी ने इस सच्चाई को उभारने में मदद की कि कानून व्यवस्था में हिंसा के खिलाफ नियाए की मांग करने वाली महिलाओं को कितना कम सहयोग मिल पाता है। जैसा के आपने सुना देश की स्वास्थ सेवाओं का निजिकरण, संचार के माध्यमों, मीडिया पर व्यावसाई घरानों का बढ़ता दबाओ और नियंतरन, महिलाओं के श्रम को कम मुल देना, और कपास के किसानों के बेहत कम आय होना, ये सब लोगतंत्र के लिए चुन और समाज में उपेक्षित समदायों से जुड़े हुए हैं, ये देश में सामाजिक और आर्थिक समानता से जुड़े मुद्दे हैं, लोगतंत्र के लिए समता और उसके लिए संगर्ष एक महतवपून तत्व है, व्यक्ति और समदाय का स्वाभिमान और गरिमा तभी बन करने के लिए परियाप्त संसाधन हो और उनके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाए, समानता के लिए लोगों के संगर्ष में हमारे समविधान की क्या भूमिका हो सकती है, क्या आप एक छोटे समुह में समानता के लिए एक सामाजिक विज्यापन तयार कर सकते हैं, इसी क अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनी पाठे पुस्तक, तकनीकी नियंत्रन बटी लैंग लिंग्डो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्मान सहयोग मिनाक्षी कुकरेती, निर्मान एवं निर्देशन वंधना अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत